Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। Dear students, UP polytechnic entrance exam दिए हुए हमारे स्टूडेंट्स के माइंड में लगातार ये क्वेश्चन चल रहा है कि हमारा Result कब आएगा, काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी, साथ ही साथ हम काउंसलिंग कैसे कराएँ कि हमें अपना गवर्नमेंट कॉलेज मिल सके। डियर स्टूडेंट्स, आपके एडमिशन से रिलेटेड मैं रेगुलर आपको वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूं, जिसमें मैं आपको बता रहा हूं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होगी, कितनी फ़ीस लगनी है ये भी मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ हमने ये भी डिस्कस कर दिया था कि कितनी रैंक तक गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस होता है। कई सारे बच्चे वीडियो को नहीं देखे, लेकिन कमेंट सेक्शन में लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर मेरे इतने मार्क्स आ रहे हैं, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो first of all dear students, मैं आप लोगों को बता दूं कि आपके मार्क्स कितने हैं इसको देख करके बताया नहीं जा सकता है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। आपकी रैंक को देख करके पूरी तरीके से डिसाइड किया जा सकता है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। इसलिए डियर स्टूडेंट्स, आप अपने Result का वेट करिए। जैसे ही आपका Result आएगा उसमें आपकी रैंक शो होगी, उस रैंक के अकॉर्डिंग आप आसानी से जान पाएंगे कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। Dear students, first of all आइए हम लोग डिस्कस करते हैं, आपको ये बताते हैं कि आपका Result कब आ रहा है, आपकी काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी और काउंसलिंग की क्या प्रोसेस होगी, उसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को प्रिपेयर रखने हैं। ठीक है, आइए डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहली चीज़ तो ये जान लीजिए कि आपका Result कब आएगा। I hope लगभग लगभग सभी लोगों को पता होगा, लेकिन फिर भी बच्चों ये thirteen nine twenty one means thirteen सितंबर को आपका Result जो होगा अनाउंस हो जाएगा। यूपी पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम का Result थर्टीन सितंबर को अनाउंस होगा, ये मान के चलिएगा दोपहर में। तो आराम से आप अपने Result को देख सकते हैं। कैसे देखेंगे? आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे, वहां से आप अपना Result चेक कर सकते हैं। आंसर की भी ऑफिशियल आ चुकी है, अगर आप लोगों ने चेक नहीं किया है तो ऑफिशियल वेबसाइट, अभी तो जो इधर उधर से आप लोगों ने आंसर की चेक की होगी वो अलग बात है, जो ऑफिशियल वेबसाइट पे आंसर की आई है वहां से जा करके आप अपना आंसर मैच कर सकते हैं, बट उसको करने से बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है, आने दीजिए Result। Dear students, thirteen सितंबर 21 को आपका Result आ रहा है, उसी के जस्ट बाद काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। काउंसलिंग जो है डियर स्टूडेंट्स वो 14 सितंबर 21 से ही स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, काउंसलिंग जो है आपका ऑनलाइन होगा, जैसे पिछली साल हुआ था वैसे ही ऑनलाइन काउंसलिंग होगी। काउंसलिंग की कुछ फीस है वो लगेगी। उसके बाद जब आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा तो कॉलेज अलॉटमेंट के बाद उसको फ्री या फ्लोट करना होता है।
वो सब चीज़ें क्या होती हैं मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा डियर स्टूडेंट्स। उसके बाद फिर आपको जब कॉलेज अलॉट हो जाता है तो फ्रीज या फ्लोट जो भी आप करते हैं, फ्रीज करने पर आपको वहाँ पर कुछ सिक्योरिटी फ़ी होती है जो आपको सबमिट करनी होती है। लेकिन डियर स्टूडेंट्स, काउंसलिंग करवाने से पहले आप लोग कुछ डॉक्यूमेंट्स को प्रिपेयर कर लीजिए जो मैंने आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से स्पष्ट कराया था। अभी मेन टॉपिक जो था वो Result का था और काउंसलिंग का था, दोनों आपको स्पष्ट हो गया होगा कि 13 सितंबर को आपका Result आ रहा है और 14 सितंबर से ही आपकी काउंसलिंग की प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। उसमें बताया जाएगा कि अलग-अलग राउंड में काउंसलिंग होगी। फर्स्ट राउंड में कितनी रैंक से कितनी रैंक वाले स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करेंगे, सेकेंड राउंड में, थर्ड राउंड में, फोर्थ राउंड में, ठीक है, इस तरीके से अलग-अलग राउंड बनता है। उसके अकॉर्डिंग आपको अपनी काउंसलिंग करानी होती है। वो सारी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को देता रहूँगा। अभी आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, अभी Result आने दीजिए। हाँ, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जैसे डियर स्टूडेंट्स डॉक्यूमेंट्स, जो डॉक्यूमेंट्स मैंने आप लोगों को बताया है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे आपके एडमिशन के लिए। अगर आप लोगों ने उन सभी चीज़ों को प्रिपेयर कर लिया है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उन सारी सारे डॉक्यूमेंट्स को आप एक बार देख लीजिए और उनको प्रिपेयर कर लीजिए। अगली एक इंपॉर्टेंट बात और है बच्चों, आपका आधार कार्ड अपडेट होना चाहिए। ध्यान दीजिए, आपका जो आधार कार्ड है ये क्या होना चाहिए, अपडेट। इसमें सबसे ज़्यादा अपडेट वाली जो बात आती है वो आती है मोबाइल नंबर की, ठीक है। जिनका मोबाइल नंबर आधार कार्ड में अपडेट नहीं होगा उनके स्कॉलरशिप आने में प्रॉब्लम होगी। बात समझ रहे हो हमारी? इसलिए सभी जी देख चेक कर लीजिए कि अगर आपके आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर अपडेट नहीं है तो उसको जन सुविधा केंद्र जो आपके नज़दीक हो या जहां पर आधार कार्ड बनता हो वहां पर जाकर के आप लोग संपर्क करिए और अपना मोबाइल नंबर उसमें डियर स्टूडेंट्स क्या कर दीजिए, अपडेट कर दीजिए, ठीक है। अपडेट वहां पर कराएंगे तो दो तीन दिन में अपडेट हो जाएगा, आप जा करके वहाँ पर बोलेंगे तो। जैसे बहुत पुराना आधार कार्ड आप लोगों का बना था तो कई सारे बच्चों का मोबाइल नंबर उसमें अपडेट नहीं है, तो अपडेट कराना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको अपडेट करा लीजिएगा, ठीक है। अगली बात आती है डियर स्टूडेंट्स कि आपको कॉलेज कैसे चूज़ करना है। ध्यान रखिए सभी लोग, कॉलेज कैसे चूज़ करना है। भाई आपका Result आएगा, आप काउंसलिंग कराएंगे तो उसमें आपको कॉलेज लॉक करना होगा। अब उसके लिए आपके पास जितने भी कॉलेज हैं उन सारे कॉलेज की लिस्ट होनी चाहिए और उनका डेटा होना चाहिए। कॉलेज आप कैसे लॉक करेंगे, कैसे जानेंगे कौन सा कॉलेज अच्छा है कौन सा कॉलेज अच्छा नहीं है। जैसे कई सारे बच्चे ये गलती करते हैं, सोचते हैं कि हमारे पास वाला जो गवर्नमेंट कॉलेज है वही हमें मिल जाए, वहाँ मेरे लिए आसान होगा, घर से मैं चला जाऊँगा। तो ध्यान रखिएगा डियर स्टूडेंट्स, आपको पढ़ाई से समझौता नहीं करना है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, ध्यान रखिए, इसके लिए आपको जितने भी कॉलेज हैं उनकी छानबीन करनी होगी, अपनी रैंक के अकॉर्डिंग, अपनी ब्रांच के अकॉर्डिंग, जो आप ब्रांच लेना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको कॉलेज की एक लिस्ट तैयार करनी है। उसी लिस्ट को आप लोगों को उठा करके वहाँ पर फिल कर देना है। कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो कॉलेज नहीं लेना होते, जैसे आप काउंसलिंग कराने गए कैफे पर, तो वो उन कॉलेज को भी लॉक कर देते हैं जिनकी आपकी आवश्यकता नहीं होती है, और संयोग से ऐसा होता है कि आपको वही कॉलेज अलॉट हो जाता है जो आपसे बहुत ही ज़्यादा दूर होता है, और बाद में आप परेशान हो जाते हैं। तो इसलिए आपको जो फर्स्ट काउंसलिंग करानी है उस फर्स्ट काउंसलिंग में आप ऐसे ही कॉलेज को लॉक करेंगे जो आप लोग ले सकते हैं। कॉलेज को कैसे चेक किया जाए, कैसे कॉलेज को लॉक किया जाए, कौन से कॉलेज आपके लिए बेटर होंगे, कैसे कॉलेज को चूज़ करना चाहिए, उस पर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो जल्द ही प्रोवाइड कराऊंगा। उसमें आपको सिखाऊंगा कि किन किन बातों को ध्यान में रखते हुए आपको अपने लिए कॉलेज को सिलेक्ट करना है। जैसे मैं अभी बोल रहा था कि कई सारे बच्चे अपने नज़दीक का कॉलेज ले करके उसमें पढ़ना चाहते हैं, तो आपका भाई अच्छी बात है अगर आपके नज़दीक में अच्छा कॉलेज है तो, लेकिन आपके नज़दीक में जो कॉलेज है सपोज करिए उसमें अच्छी सी पढ़ाई नहीं होती है, तो आपको उसको लेने से कोई मतलब नहीं है। इससे अच्छा है कि आप किसी प्राइवेट कॉलेज से करिए जहाँ पे अच्छी सी पढ़ाई होती है, जहाँ पर प्लेसमेंट की सुविधा है। किसी एडिट कॉलेज से करिए जहाँ पर प्लेसमेंट की व्यवस्था है, जहाँ पर क्लास अच्छे से चलती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। फीस के बारे में भी मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा कि गवर्नमेंट कॉलेज में कितनी फ़ीस लगेगी, प्राइवेट में कितनी फ़ीस लगेगी, एडेड में कितनी फ़ीस लगेगी, वो सारी बातें हम डिस्कस करते रहेंगे। लेकिन नेक्स्ट वीडियो जो आप लोगों का आने वाला है डियर स्टूडेंट्स, वो इस टॉपिक पे आने वाला है कि काउंसलिंग में आप कॉलेज को कैसे चूज़ करेंगे, ठीक है। तो बाकी डियर स्टूडेंट्स मैं सारी बातें आपको बताता रहूंगा। इसके अतिरिक्त जो भी थिंग्स मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं, इसके अतिरिक्त अगर आपके माइंड में किसी प्रकार का कोई डाउट आता है, आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, उसका जवाब मैं वहीं दे दूंगा, या डियर स्टूडेंट्स मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से सूचित कर दूंगा। एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है डियर स्टूडेंट्स कि आपका अपना एक टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है DD Mathematical Solution, उसको आप लोग जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। उसमें करना क्या है, आपको टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करना, उसमें सर्च करना DD Mathematical Solution, आपको अपना चैनल मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिए। जिससे क्या होगा कि उसमें कोई लेटेस्ट अपडेट होती है, कोई नोटिफिकेशन होती है, मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ तो वहाँ पर मैं पोस्ट कर देता हूँ, तो आप डायरेक्ट मुझसे कनेक्टेड रहते हैं, ठीक है। बाकी अगर मुझे आप इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी आप DD Mathematical Solution सर्च कर सकते हैं, वहाँ पर भी अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। बाकी डियर स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।